हेलो एवरिवन स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपनी यूट्वीब चैनल में तो आज मैं बना रही हूँ परमल की सबजी और उसी की रेसिपी आप सभी किशाद शेयर करने वाली हूँ और यहां पर मैं बिना लसन प्याज का यूज किये परमल की सबजी ब यह भी मैंने टमाटर ले लिए हैं 4-5 और मोटे मोटे पीस में काट लिए हैं तो सबसे पहले मैं टमाटर को हलकी सी चिकनाई चड़ा कर उसे 2-3 मिनट के लिए भून लूगी यहां पर मैं टमाटर को भूनकर ग्रेवी बना रही हूँ तो इससे ग्रेवी बहुत अच्छी बनती है और सब्जी के साथ बहुत ही अच्छे से लिपट जाती है तो आप भी इस तरीके से गरेवी बना कर देखेगा एक बार बहुत टेस्टी सब्जी बनती है तो यहां पर मैंने टमाटर को अच्छे से भून लिया है उसके बाद डाल दें इसमें थोड़ा सा काला नमक थोड़ा सा सावद जीर थोड़ा सा डाल दूँ सपेद नमक है थोड़ी ची डाल दूँ हल्दी हींग और एक बड़ी चमज डाल दिया है दनिया तो अब यहां पर देखे मैंने पेस्ट तियार क लिए है सारे समान डाल कर तो अब इसमें सपड़े हैं ने थोड़ी सी चिकनाई चढ़ा कर यह भर मैं हैं इसमें डाल दिया anywhere को आर ग आप यह कुछ भी और ऍथी चैपने के बड़ और कर दोड़े तोускे बाद तोमाटर की इसमें रशवाद सब्सुरड़ा बस मसाले को अच्छ बून लीजिए जबी मसाला चिकनाई छोड़ दे तो उसके बाद इसमें हलका सा पानी डाल कर एक उबाल लगा कर डाल देंगे हम अपने परमल तो जब इस तरीके से ग्रेवी हम मनाएंगे तो फटा फट से मारे सबजी तिया रही ते देखिए चिकनाई चोड़ दिया है हमारे मसा लाते हुए मिक्स करेंगे और बिल्कुल धीमी आज करके डख करके रख देंगे पकने के लिए अब यहां पर अच्छे से मिक्स हो गए है मसाले में तो जली आप इनने लग देते हैं कि यहां पर मैंने डख दिया है तो कुछ टाइम के बाद देखेंगे हम अपने पर मल को चेक कर लेती हैं तो देखिए पर मल हमारे लगबख बन गए हैं तियार हो गए हैं तो जब परमल दियार हो जाएंगी तो सबसे लाश्ट halt निस में डाल देना थोड़ा सा गरम मसाला, ज्यादा नहीं डालना है बिलकुंप थोड़ा सा गरम मसाला डालना है, अभे देखी परमल हमारे पग गई हैं अच्छे तियार हो गई है, तो ये डाल दे मैंने थोड़ा स गरम मसाला और आप मेलोही की कड़ाई से निकाल लूँगी एक सर्विंग बावल में तो देखिए परमल हमारे बन करके तियार हो गए हैं बहुत अच्छी खुस्बू आ रही है और खाने में भी टेश्टी बने हैं तो आप भी एक बार ट्राइ किजिएगा मिना लसन यहां पर मैंने थोड़ाशा डाल दिया हरा दनिया कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई राशिविक्ट